सो हे गाइस इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं व्हाट्सएप में बिना पूछे कोई भी आपको ग्रुप में ऐड कर देता है, उसका प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आ चुका है। अब एक सेटिंग करने के बाद आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो गाइस ऐसा होता था आपके नंबर निकाल कर बहुत सारे कंपनियों के ग्रुप में या किसी भी ग्रुप में ऐड कर दिया जाता था और आपको पता भी नहीं चलता था। गाइस बात की जाए तो बहुत सारे ग्रुप में ऐड होना भी इलीगल है, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें इलीगल तरीके से वहाँ पे सेंड की जाती हैं, बट ऐसा है नहीं। अगर अब बहुत सारी चीज़ें ऐसे सेंड की जाती है तो आपका व्हाट्सएप ब्लॉक हो सकता है। तो गाइस अब हम बात करने वाले हैं कि आपके बिना पूछे कोई भी ग्रुप में ऐड नहीं कर सकता। बस आपको सिंपल सी सेटिंग करनी पड़ेगी, सिंपल से स्टेप को फॉलो करना पड़ेगा और ईज़िली आपको कोई भी ग्रुप में ऐड नहीं कर पाएगा। तो गाइस आपको व्हाट्सएप को ओपन करना है और मैं आपको दिखा देता हूँ, बहुत सारे ग्रुप यहाँ पे आप देख सकते हैं। मुझे खुद नहीं मालूम मैंने कब ज्वाइन किया है और यहाँ पे ऑलरेडी ग्रुप आ चुके हैं। तो ओके गाइस, तो हम चलते हैं सेटिंग पे जाना है। सेटिंग पे जाने के बाद आपको सिंपली आपको कुछ नहीं करना है, आपको अकाउंट पे जाना है। ओके, अकाउंट में प्राइवेसी या सिक्योरिटी मैं बता देता हूँ आपको। तो गाइस प्राइवेसी पे क्लिक करना है आपको। प्राइवेसी में जैसे आप क्लिक करते हैं तो लास्ट का ऑप्शन आपको थर्ड ऑप्शन पे जाना है, ग्रुप ग्रुप्स का। तो गाइस यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है एवरीवन। एवरीवन सेलेक्ट करने पे आपको कोई भी किसी भी ग्रुप में ऐड कर सकता है। और सेकंड माय कॉन्टैक्ट, जो कॉन्टैक्ट लिस्ट में होंगे वही मेंबर आपको ग्रुप में ऐड कर सकते हैं। गाइस थर्ड का ऑप्शन जो नोबडी दिया गया है, नोबडी का मतलब है अगर आप इसे सेलेक्ट करते हैं तो आपको कोई भी मेंबर ग्रुप में ऐड नहीं कर सकता जब तक आप खुद नहीं ऐड हो जाते। तो गाइस सिंपली आपको नोबडी कर लेना है। अगर आपको प्रॉब्लम है, बहुत सारे ग्रुप में ऐड कर दिया जा रहा है, किसी रीज़न बस कोई भी कुछ भी पता नहीं चल रहा है और आप ग्रुप में ऐड होते जा रहे हैं, तो नोबडी कर दीजिए। आपको सजेशन के लिए वो बंदा आपसे कांटेक्ट करेगा कि ये में हमारा ग्रुप है, अगर आप जुड़ना चाहते हैं तो आप इसमें जुड़ सकते हैं। तो गाइस वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो गाइस ये भी प्रॉपर एक ऑप्शन है कि आप नोबडी करके आप इजीली किसी भी ग्रुप में ऐड नहीं हो सकते। तो गाइस यहाँ पे डन कर देना है। सेलेक्ट करने के बाद आपको कुछ नहीं करना है, बैक किस पे जाना है और आपको कुछ नहीं करना है, कोई भी सेटिंग नहीं करनी है। अब आपको कोई ग्रुप में ऐड नहीं कर सकता। तो आई होप यू गाइस ये वीडियो आपको पसंद है, तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thanks for watching.